हमें किस्वे शताबदी के किस्वे साल में दाखिल हो रहे हैं लेकिन आज भी बहुत से लोगों की रगों में जातिवाद का वाइरस दोड रहा है दुनिया तरकी के रास्ते पर आगे बढ़ रही है लेकिन भारत के कुछ जातिवादी लोग ना सिर्फ देश पर बलकि मानव सबहता पर भी कीचड़ उचाल रहे हैं ताज़ा मामला यूपी के बदा यूसले का है जहां सैलून वाले ने एक दलित के बाल काटने से मना कर दिया उस सैलून वाले को ये गवारा नहीं था कि कोई दलित व्यक्ती उसके दुकान पर बैठ कर हेर कट कर आए जातिवाद के वाइरस से भरा ये व्यक्ती इस वाइरल वीडियो में साफ साफ कहता सुनाई देता है कि जाटव और महतरों के बाल नहीं बनाएंगे सोशल मीडिया पर वीडियो वाइरल होने के बाद आरोपी सैलून वाले के खिलाफ सेस्टी एक्ट की धाराओं के तहत केस दर्ज किया गया है तिलंगाना टुड़े की रिपोर्ट के मताविक आरोपी फिलाल फरार चल रहा है लेकिन इस्थानिय पुलिस ने उसे जल्द गिरफतार करने का दावा किया है दलितों के खिलाफ हो रहे इस तरह किस सामाजिक भेदवाओं के खिलाफ सोशल मीडिया पर लोग आक्रोश जाहिर कर रहे हैं अज़ाद समाज पार्टी के प्रवक्ता सूरज कुमार बोध ने अपने ट्वीटर हैंडल से लिखा हम जाटवो महतरों का बाल नहीं काटते हैं ये वीडियो उत्रपरदेश के बदाईउ जिले की है सैलून में ऐसी वेक्ति का बाल काटने से मना किया जा रहा है क्योंकि इनकी नजर में हम अच्छूत हैं और हमें च्छूते ही इनका धरम ब्रस्ट हो जाता है जातिवाद का दंश ये वीडियो उन लोगों के लिए भी एक नजीर है जो कहते हैं कि अब न्यू इंडिया में जातिवाद नहीं होता दलित ग्रहा के सैलून वाले को पैसे देने में भी सक्षम थे लेकिन फिर भी उसने उन्हें हाथ लगाना भी ठीक नहीं समझा ऐसे लोगों को मानसिक बिमारी कहा जाना चाहिए और उन्हें पागल खाने में रखना चाहिए बिरो रिपोर्ट दशूद्र बनाओगे और समझे बनाओगे चलो ठीक